बाइबल के अनुसार चिंता और संसार की परेशानी और भय, दौलत का छलावा वचन को दबा देता है। वो सारा समय परमेश्वर के वचन पर ध्यान लगाकर गुजारो जो चिंता करते हुए गुजारते हो। विश्वास की अच्छी लड़ाई लड़ो। अपनी बाइबल निकालो और जोर से वचन बोलना आरंभ करो। आपकी अपनी आवाज उन गलत विचारों को भंग करेगी जो आपको सूझते हैं। आप किसी और की कही बात से अधिक अपनी बात पर विश्वास करेंगे। एक फैसला कर लो कि आप चिंता में नहीं जिएंगे। सृष्टि में मनुष्य एकमात्र प्राणी है जो चिंता करता है और हमें सबसे अधिक बुद्धिमान समझा जाता है। हम मानव सृष्टि की सबसे बढ़िया रचना है। अन्य सभी समझते हैं पेड़ चिंता नहीं करते, पक्षी चिंता नहीं करते, खरगोश चिंता नहीं करते, फूल चिंता नहीं करते, शेर चिंता नहीं करते, सुअर चिंता नहीं करते, गाय चिंता नहीं करती, पर हम सबसे होशियार, सबसे समझदार, सबसे बुद्धिमान प्राणी चिंता करते हैं, कोई दूसरा नहीं करता। मत्ती 25 या मत्ती 6, माफ कीजिए। चिंता न करने का व्यवहारिक तरीका बता दी हूं। थोड़ी विनम्रता प्राप्त कीजिए, ये सीखिए कि आप क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। वो कीजिए जो परमेश्वर करने को कहे और वो बिल्कुल ना करे जो परमेश्वर करने को ना कहे। वो कीजिए जो कर सकते हैं, फिर परमेश्वर वो करेंगे जो आप नहीं कर सकते। मत्ती 6, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपने प्राण के लिए चिंता न करना, व्याकुल और परेशान मत होना। अगली बार जब आपको चिंता होने लगे, अपने आप से थोड़ी बातचीत कीजिए और कहिए, चिंता करना बंद करो। अपने से कहो, देखो इससे कोई लाभ नहीं होगा। मैं भी यही सब करती थी। मैं एक ही चीज के बारे में फिर और फिर और फिर से सोचकर अपने को दुखी करके और सताकर अपना दिन बर्बाद नहीं करूंगी। परमेश्वर, मैं चिंता आपके हवाले करती हूँ, मैं इसे आपको देती हूँ। जानते हो उसके बाद आपको क्या करना चाहिए? जाकर किसी और चीज में हिस्सा लीजिए। आपको मन और समय लगाना है, ऐसा कुछ जो आनंदमय हो, ऐसा कुछ जो आपके लिए उपयोगी हो, ऐसा कुछ जिससे आपको प्रसन्नता और शांति मिले। आमीन। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपने प्राण के लिए ये चिंता न करना, व्याकुल और परेशान मत रहना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और न अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे। क्या प्राण भोजन से और शरीर वस्त्र से कहीं बढ़कर और उत्तम नहीं? आगे सुनिए, आकाश के पंछियों को देखो। पंछी चिंता नहीं करते। <laughs> क्या आपने कभी किसी पंछी को डाल पर इस चिंता में डूबे बैठा हुआ देखा है कि उसे अगला कीड़ा कहां से मिलेगा? हम्म, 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 हम्म।
आकाश के पंछियों को देखो, वो न बोते हैं, न काटते हैं और न रक्तों से बटोरते हैं, लो भी तुम्हारा स्वर्गीय पिता उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे अधिक मूल्य नहीं रखते? वो इस तरह जारी रखते हैं और बात करते हैं फूलों और सुलेमान के बारे में कि अपने सारे विभव में उन्होंने फूलों जैसे सुंदर कपड़े नहीं पहने थे। वचन इकतीस के अनुसार, इसलिए तुम चिंता करके ये ना कहना, यदि आप चिंता करेंगे तो वो आपके मुंह से बाहर निकलेगी। इसलिए शैतान इस आशा से बाहर दिमाग में गलत विचार डालता है कि वो हमारे मुंह से बाहर निकलेंगे, क्योंकि हमारे शब्द शक्तिशाली होते हैं, उससे कहीं अधिक जितनी की हम कल्पना कर सकते हैं। जब हम कुछ बोलना आरंभ करते हैं तब या तो परमेश्वर को काम करने की इजाजत देते हैं या फिर शत्रु को काम करने की इजाजत देते हैं। क्या मैं आपसे फिर से कहूं, जब हम बीच से कुछ बोलना आरंभ करते हैं, यीशु ने कहा चलो दूसरी ओर चलते हैं। अब हम बीच में होते हैं, हम तूफान में होते हैं और हम कुछ न कुछ कहने वाले होते हैं। सो हम जो कहते हैं वो या तो परमेश्वर को काम करने की अनुमति दे सकता है। हमें ये कहना चाहिए कि परमेश्वर मुझे आप पर विश्वास है, मैं आप पर निर्भर रहता और विश्वास करता हूं, मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा, पर मुझे विश्वास है कि सब आपके नियंत्रण में है और ये कि इन सब के द्वारा अंत में अच्छा ही होगा। मुझ पर अनुग्रह करो कि मैं इसमें स्थिर रहूं। अब परमेश्वर काम कर सकते हैं। पर दूसरी ओर यदि आप अपना मुंह खोलकर कहेंगे मैं नहीं जानता हम क्या करेंगे, हमें क्या करना चाहिए, हम डूब जाएंगे, तब शैतान कहता है <laughs> वो मछली जाल में फंस गई। भजन इक्यानवे एक दो क्या लिखता है? जो परम प्रधान के धाये हुए स्थान में बैठा रहे वो सर्वशक्तिमान की धाया में ठिकाना पाएगा, जिसकी शक्ति के सामने कोई शत्रु टिक नहीं सकता। मैं यहोवा के विषय में कहूंगा। आप यहोवा के विषय में क्या कहते हैं? मैं यहोवा के विषय में कहूंगा कि वो मेरा शरण स्थान और गढ़ है, वो मेरा परमेश्वर है, मैं उस पर भरोसा रखूंगा। मैं यहोवा के विषय में कहूंगा। हम प्रभु के विषय में क्या कहते हैं? चिंता एक चोर है। प्रभु के विषय में क्या कहते हैं? चिंता एक चोर है। वो आपकी शांति चुराती है, आपका आनंद चुराती है और सबसे अधिक वो आपका आज चुराती है। आज, आज, आज का दिन जो प्रभु ने बनाया है। मैं आपको ये गारंटी नहीं दे सकती कि आपको एक और दिन मिलेगा, चाहे मैं आशा करती हूं, मैं सचमुच आशा करती हूं, मेरे विचार से मुझे मिलेगा, पर यदि न मिला तो मैं वो अंतिम दिन बर्बाद नहीं करना चाहती। वर्तमान सबसे महान सौगात जो परमेश्वर ने हमें दी है वो है, हमें उस पल का आनंद लेना चाहिए जो हमारे पास है। हमें इस पल को व्यर्थ नहीं करना चाहिए उस पल की चिंता करने में जो गुजर गया है और जिसके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते थे, उस पल की चिंता करके जो आने वाला है और जिस पर हम हमारा कोई नियंत्रण नहीं है। इसलिए हमें अतीत को पीछे छोड़कर भविष्य को परमेश्वर के हाथ में रहने देना चाहिए। हमें पुरानी बातों को भुलाकर भविष्य के बारे में सोचना चाहिए। इस पल का आनंद लेना चाहिए। Come on.
उसके आगे वो कहते हैं वचन चौंतीस, सो कल के लिए चिंता न करो क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा, आज के लिए आज ही का दुख बहुत है। यदि चेलों में से कोई चिंता करने वाला होता तो मैं शर्तिया कह सकती हूं कि वो बहुत पहले पागलखाने पहुंच गया होता, क्योंकि यीशु के कारनामे ही कुछ ऐसे होते थे। यदि किसी को यीशु के साथ रहना हो तो उन्हें घर छोड़ना पड़ता है। <laughs> उनके पास सर रखने के लिए जगह नहीं होती। वो कभी ये नहीं जानते होते कि वो अगली रात कहाँ गुजारेंगे। यीशु ने कहा मेरे पीछे आओ। उन्होंने ये नहीं बताया कि वो कितने समय के लिए जाने वाले हैं, वो फिर अपने परिवार के पास कब लौटेंगे। उन्होंने ये नहीं पूछा कि किस होटल में ठहरने वाले थे, वहां पर क्या सुविधाएं थी। यीशु ने कहा मेरे पीछे आओ, और वो उनके पीछे हो लिए। उन्हें अतिरिक्त खाना ले जाने को नहीं मिला। यीशु ने उनसे पांच हजार लोगों को खिलाने को कहा तो उन्होंने कहा हमारे पास कुछ भी नहीं है। उन्होंने कहा तुम्हारे पास क्या एक छोटे बालक के पास खाना था, इसे मुझे दे दो, और उन्होंने उसे बढ़ा दिया। लूका दस में उन्होंने सत्तर चेलों में से दो दो को बाहर भेजा ताकि वो जाकर रोगियों को चंगा करे और सुसमाचार का प्रचार करे। उन्होंने कहा अपने साथ में बटुआ मत ले जाना, कोई अतिरिक्त थैला मत ले जाना, चप्पलों की अतिरिक्त जोड़ी मत ले जाना। उन्होंने कहा अपना ध्यान भटकने मत देना और तुम्हें अपनी गति कम नहीं करनी राह में रुककर किसी को शुभकामनाएं देने के लिए। वाह, मेरा मतलब उन्होंने उन लोगों को एक काम करने भेजा और कहा मैं नहीं चाहता तुम किसी बात की चिंता करो, मैं नहीं चाहता कि तुम चिंता करो और ये सोचते रहो कि कल क्या होने वाला है। ये कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं। जब वो हमें कुछ करने के लिए भेजते हैं वो हमें वो उपलब्ध करवाएंगे जिसकी हमें आवश्यकता है और हमें उसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। मुझे ये कहना बहुत उत्साहजनक लगता है कि विश्व भर में हमारी सेवकाई है और दुनिया के दो तिहाई हिस्सों में हमारे टीवी पर प्रसारण होता है। हम चालीस भाषाओं में प्रचार करते हैं और सारे विश्व में काम करते हैं और हम लगभग तीन सौ रेडियो स्टेशनों पर हैं। यदि मुझे परमेश्वर पर विश्वास करना ना आता, सौ प्रतिशत पागल हो गई होती मैं। आप नहीं जानते इतने विशाल स्तर पर कुछ करने के लिए हर माह कितने पैसे खर्च करने पड़ते हैं। जानते हो, वो मुझे लंबे कठिन मार्ग से ले गए और उन्होंने मुझे कुछ बातें सिखाई, जैसे अपने मोज़ों, कढ़ाइयों, नीचे पहनने के कपड़ों और चीथड़ों के लिए कैसे विश्वास करना। विनम्रता के अलावा दूसरी चीज जो हमें चिंता करने से रोकती है वो है ये सीखना कि हम उसे व्यवस्थित नहीं कर सकते। आपको अक्सर अपने आप से कहना चाहिए मैं इतना होशियार नहीं कि इसे समझ लूं, इसलिए कोशिश करना बंद करिए। क्या हम इसका अभ्यास करें? कहिए मैं इतना होशियार नहीं कि इसे समझ सकूं।
<laughs> इसका यह मतलब नहीं कि आप मूर्ख हैं, परमेश्वर ने हमें बुद्धि दी है और वो हमें सही समय पर वो समझाएंगे जो हमें समझना चाहिए, पर वो नहीं चाहते हम ज्यादा दिमाग लगाएं और ज्यादा समझने की कोशिश करें। हमें बुद्धि दी गई है, मैं सच कहती हूँ, हमारे पास बुद्धि है। देखिए, ऐसा करने से ऐसा नहीं होता कि हम मूर्ख साबित होते हैं। हमारे पास संपूर्ण ज्ञान है, बुद्धि है, पर हम तभी इस्तेमाल करें जब परमेश्वर चाहें कि हम इस्तेमाल करें। आमीन। और वो दूसरी चीज जो आपके पास होनी चाहिए, यदि आपको चिंता नहीं करनी, पहली चीज तो यह है विनम्रता। दूसरी चीज जो आपके पास होनी चाहिए वो है परमेश्वर के साथ अनुभव। हम हमेशा ये कहावत सुनते हैं, अनुभव से बेहतर शिक्षक कोई नहीं होता। और अनुभव प्राप्त किए बगैर आप कभी चिंता करना बंद नहीं करेंगे। यदि आप परमेश्वर के वादों के अनुसार आगे बढ़कर ये नहीं देखेंगे कि वो क्या करेंगे। बाइबल में मलाकी में बिल्कुल यही लिखा है, दशमांश और देने के संदर्भ में भी लिखा है, सारे दशमांश भंडार में ले आओ कि मेरे भवन में भोजन वस्तु रहे। और सेनाओं का यहोवा ये कहता है कि ऐसा करके मुझे परखो कि मैं आकाश के झरोखे तुम्हारे लिए खोलकर तुम्हारे ऊपर अपरंपार आशीष की वर्षा करता हूं कि नहीं। मैं तुम्हारे लिए नाश करने वालों को ढूंढूंगा। फिर वो कहते हैं मुझे परखो, मुझे परखो और साबित करो। सो वो कह रहे हैं यदि तुम्हें इस पर विश्वास नहीं, कोशिश करो, वो करके देखो परमेश्वर आपके लिए क्या कहते हैं। आप में से कितने जानते हैं कि परमेश्वर से अधिक नहीं दे सकते? कितनों ने अपने जीवन में देने के कारण आश्चर्यजनक चीजें होते देखी हैं? बहुत आश्चर्यजनक। इस तरह आरंभिक दिनों में मैंने परमेश्वर के साथ अनुभव प्राप्त किया। मुझे अपनी दयनीय प्रार्थनाओं की सूची याद है। परमेश्वर, मुझे बारह चिथड़े चाहिए, नहीं बर्तन पोंछने के नैपकिन, हमें उनकी बहुत ज़रूरत थी और हमारे पास बिल्कुल पैसे नहीं थे। मैंने सेवकाई की तैयारी के लिए नौकरी छोड़ दी थी और मैं सोचती थी कि एक वो बलिदान करने से हमें बहुत आयत से आशीषें प्राप्त होंगी, पर उसकी बजाय हमें कई वर्षों तक परमेश्वर पर अपने मोजों और अंदर के कपड़ों के लिए <laughs> विश्वास करना पड़ा। परमेश्वर आपके दिल को परखेंगे, ये देखेंगे कि आप जो कर रहे हैं सही कारण से कर रहे हैं या नहीं। इस हिस्से में बैठा एक व्यक्ति ये समझ गया है। आज लोग हर काम के लिए पैसों की आशा करते हैं, पर उन दिनों जब मैं नई थी बहुत से स्वयंसेवक हुआ करते थे। <laughs> आमीन। मेरे विचार से बाइबल उसे कहती थी दास बनना, सेवा करना।
बहुत सी जरूरतें थीं और परमेश्वर बुनियादी जरूरतें पूरी करते थे, पर हम बहुत निम्न स्तर पर जीते थे। मुझे बहुत वर्षों तक दो तीन डॉलर लेकर गैरेज सेल में से परमेश्वर पर यह विश्वास करते हुए जाना पड़ता था कि मुझे वहां बच्चों के लिए जूते मिलेंगे। और इस दौरान मैं ये प्रचार करती थी कि परमेश्वर हमें आशीष और समृद्धि देना चाहते थे और विश्वास द्वारा कैसे जीना चाहिए। कई बार बहुत बेतुका लगता था उसके बारे में प्रचार करना और ऐसा अनुभव करना जैसे वो मेरे लिए काम नहीं कर रहा था। पर तब मैं बीच में थी, मैं बीच में थी। यीशु ने कहा चलो पार करके दूसरी ओर जाए। मैं नाव पर सवार थी, पर अभी हम दूसरी तरफ नहीं पहुंचे थे। मैं बीच में थी और बीच में मैं जो करती उससे ये तय करना था कि मैं दूसरी ओर पहुंचूंगी या नहीं, और ये कि मुझे दूसरी ओर पहुंचने के लिए कितना समय लगेगा। मैं आपको बता सकती हूँ कि मैंने बीच में नाव में बहुत सी गलतियां की, पर मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ ताकि आप वो गलती ना करें। और मैंने क्या सीखा? मैंने सीखा कि इतनी होशियार नहीं कि अपनी समस्याएं हल कर सकूं। मैंने सीखा कि मैं अपने पति को नहीं बदल सकती, मैं अपने बच्चों को नहीं बदल सकती, मैं दुनिया नहीं बदल सकती, वो बहुत कठिन है। परमेश्वर, यदि आप ये नहीं कर सकते तो ये कभी नहीं हो पाएगा। पर एक काम है जो मैं नहीं करूंगी, मैं आइंदा कभी अपने आप को नहीं सताऊंगी। मुझे आपसे मुझे आपसे एक सवाल पूछना है। Joyce माता की ओर देखिए, किसी और के गलत चुनाव के लिए आपको क्यों स्वयं को दुखी करना चाहिए? अब सुनिए, एक और बढ़िया सवाल पूछती हूं। यदि आप किसी ऐसे के साथ रहते हैं जो प्रसन्न नहीं होना चाहते, आप <laughs> इसे अपना आनंद चुराने क्यों दे? आपको उन्हें पागल बना देना और इतना प्रसन्न होना चाहिए जो आप दोनों के लिए पर्याप्त हो। आमीन। दूसरों के संग उसकी समस्याओं पर आश्रित मत होइए। यदि तुम प्रसन्न नहीं तो मैं प्रसन्न नहीं हो सकता। सुनिए, मैं बहुत लंबे समय तक प्रसन्न नहीं थी और मेरे पति हर दिन प्रसन्न रहते थे और उनकी प्रसन्नता मुझे पागल कर देती थी। मेरा मतलब देव दुखी रहने में बिल्कुल मेरा साथ नहीं देते थे। वो हमेशा आनंदित रहते। उनका ऐसा रूप था, मैं आनंद उठाने वाला हूं।
मेरे अंदर क्रोध उबलता रहता था, क्योंकि ऐसा होता था कि दुखी लोग और सभी को दुखी करना चाहते हैं, वो अपने दुख को अन्य द्वारा बिखेरना चाहते हैं। सच में आपने ये कथन सुना होगा, यदि मैं खुश नहीं तो कोई और खुश नहीं रहेगा। पर असल में डेव की अपना आनंद बनाए रखने की दृढ़ता, चाहे जो भी हो रहा होता और मैं जो भी कर रही होती, उन चीजों में से एक थी जिसके कारण मुझे अपने जीवन में उपलब्धि मिली। आपको किसी और की समस्याओं में शामिल होकर उन्हें अपने को दुखी करने देने की आवश्यकता नहीं है। आपको दृढ़ रहना चाहिए ताकि वो समझ सके कि उनकी परिस्थितियों का उन पर नियंत्रण नहीं होना चाहिए। और इन और इन सब सालों के दौरान परमेश्वर वफादारी से हर माह भिन्न तरीकों से हमारी ज़रूरतें पूरी करते रहे। हमारे पास हर माह अपने बिलों का भुगतान करने के लिए चालीस डॉलर कम होते थे और हर माह परमेश्वर किसी न किसी तरीके हमारी मदद करते। मेरा मतलब वो कुछ ऐसा था। जब मैं उन दिनों के बारे में सोचती हूँ, वो बहुत बहुमूल्य थे। वही परमेश्वर और आपके बीच के संबंध को विकसित करते हैं। जब परमेश्वर के अलावा कोई नहीं होता जिसके पास आप जा सकते हैं। हमारे ऐसे माता-पिता नहीं थे जिनके पास हम मदद के लिए जा सकते थे। हमारे कोई भाई-बहन नहीं थे जिनसे हम मदद मांग सकते थे। हमारे पास केवल परमेश्वर थे। हमारे पास परमेश्वर थे। अब मैं सेवकाई की बात भूलकर काम पर लौट सकती थी क्योंकि मुझे कष्ट हो रहा था। हम बलिदान कर रहे थे। हम कितने जानते थे कि मुझे आज बहुत खुशी मिली है। मुझे खुशी है कि मैं बीच में से सफलतापूर्वक पार हुई और मैं चाहती हूँ कि आप भी बीच में से सफलतापूर्वक पार निकलो, पर मुझसे कम समय में। और मेरी बात याद रखिए, आपको उन सब बातों के लिए अपने को परेशान नहीं करना चाहिए जिनके लिए आप अपने को परेशान करते हैं। वो व्यर्थ होता है। किसी भी बात की चिंता मत कीजिए, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाएं। तब परमेश्वर की शांति जो समझ से बिल्कुल परे है, तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह Yesu में सुरक्षित रखेगी। और अपनी सारी चिंता उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है। पर इससे पहले एक पतरस पांच छह में लिखा है, परमेश्वर के बलवंत हाथ के नीचे दीनता से रहो, जिससे वो तुम्हें उचित समय पर बढ़ाएं, और अपनी सारी चिंता उसी पर डाल दो। हम विनम्रता कैसे प्रदर्शित करते हैं? चिंता न करके। चिंता करके हम केवल ये कहते हैं, माफ कीजिए परमेश्वर, मेरे विचार से मुझे इससे निपटना चाहिए। शर्तिया वो बहुत हास्यजनक होता है जब हम परमेश्वर को बताते हैं हम उनसे क्या करवाना चाहते हैं। कुछ दिन पहले मैंने खुद को पकड़ लिया जब मैं ऐसा करने वाली थी और अब मुझे अधिक ज्ञान है। उन चीजों की चिंता करनी बंद करो जिसके साथ निपटने की आपको कोशिश भी नहीं करनी चाहिए।
चिंता चिंता चिंता। ना जानने का उपहार प्राप्त करो। मैं बहुत सी बातें नहीं जानती और मुझे इससे कोई परेशानी नहीं, पर पहली मेरे लिए उलझने वाली बात यही होती थी। मुझे नीति वचन तीन पांच सात प्यारा है, तू अपनी समझ का सहारा न लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना, उसी को समर्पण करके सब काम करना, तब वो तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। अपनी दृष्टि में बुद्धिमान न होना। देखा, फिर से लिखा है। ये मत सोचो कि आप इतने होशियार हो कि अपनी समस्याओं को समझ लेंगे। कितने आप समझ रहे हैं कि अपने को सताना कैसी मूर्खता होती है? याद रखिए, मेरा आपको ये बताने का ये अर्थ नहीं कि ये अपने आप बंद हो जाएगा। मेरा मतलब आपको इसका सामना करना पड़ेगा, इसका विरोध करना होगा, आपको कुछ घोषणाएं करनी होंगी। मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं चिंता में नहीं जीऊंगा, मैं चिंता में नहीं जीऊंगा, मैं अपने जीवन का आनंद उठाऊंगा, मेरे पास शांति होगी, परमेश्वर ने मेरे लिए शांति छोड़ी है और मैं यीशु के नाम पर उसे पा कर रहूंगा। मैं अपना जीवन दुखी रहकर नहीं गुजारूंगा। मैं कल्पना भी नहीं कर सकती उन लोगों की जो यीशु के पीछे चल दिए थे, वो क्या सोचते थे। एक दिन ऐसी परिस्थिति थी कि वो एक कुएं के पास गए। उन्होंने कहा, एक स्त्री मिली, उन्होंने कहा मुझे थोड़ा पानी दो। ये यूहन्ना चार में है। उस स्त्री ने कहा, तू यहूदी होकर मुझ सामरी स्त्री से पानी क्यों मांगता है? क्योंकि यहूदी सामरियों के साथ किसी प्रकार का व्यवहार नहीं रखते। फिर उस स्त्री ने कहा, इसके अलावा मैं एक स्त्री हूं, और उन दिनों पुरुष उन स्त्रियों से बात नहीं करते थे जिन्हें वो नहीं जानते थे, उस पर मनाही थी। इसलिए यीशु ने कहा मुझे थोड़ा पानी दो। तो वो पहले ही उलझन में थी, और फिर यीशु इसे दूसरे स्तर पर ले गए और उन्होंने कहा, यदि तू ये जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जीवन का जल देता, क्योंकि जो पानी तू पी रही है उससे तेरी प्यास कभी नहीं बुझेगी। पर मेरे पास पानी है जो मैं तुम्हें दे सकता हूं, यदि तू वो जीवित पानी पिएगी तुम्हें फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। वू! उस स्त्री ने फिर कहा, अच्छी तो तेरी बाल्टी कहाँ है? तुम्हारे पास बाल्टी नहीं है। <laughs> उन्होंने भी यही कहना था, अच्छा तुम अपना पानी कहां से लाओगे, तुम्हारे पास एक बाल्टी भी नहीं है। <laughs> उस स्त्री ने कहा, या उन्होंने कहा जाकर अपने पति को बुलाओ। उसने जवाब दिया, मेरा कोई पति नहीं है। यीशु ने कहा, ये तुमने सच कहा है, तुम्हारे चार पति थे और इस वक्त तुम जिसके साथ रह रही हो उससे तुम्हारा विवाह नहीं हुआ है। उसका यह हाल।
इतनी देर में चेले आ गए और उन्हें आश्चर्य हुआ कि वो स्त्री से बात कर रहे थे, पर वो डर के कारण चुप रहे। उसके बाद अगली बात यूहन्ना चार में ये लिखी है, उसके बाद चेले यीशु से कहने लगे, हे रब्बी कुछ खा ले। उसने कहा, मेरे पास खाने के लिए <laughs> ऐसा भोजन है जिसे तुम नहीं जानते। अच्छा, तो वो कहाँ है? मेरा भोजन यह है कि अपने भेजने वाले की इच्छा के अनुसार चलो। मेरी बात याद रखिए, यदि आप यीशु की सेवा करना चाहते हैं और सब जानना चाहते हैं तो आपकी यात्रा बहुत कठिन होगी, क्योंकि ऐसी बहुत सी बातें होंगी जो आपको रत्ती भर भी समझ में नहीं आएंगी। मैं आप पर पानी तक पहुंचना चाहने वाले उस अंधे व्यक्ति की तरह विश्वास करता हूं। जानते हो, यीशु ने उस अंधे व्यक्ति की आंखों पर कीचड़ मला और उससे कहा कि उन्हें जाकर एक झील में धो लें। माफ कीजिए, मैं अंधा हूं, मैं भला वहां तक कैसे पहुंच सकता हूं? परमेश्वर केवल यह चाहते थे कि आप जाएं, चलना आरंभ करें। काश मैं भी किसी को चलने के लिए प्रोत्साहित कर सकती। वो वो मदद करो यीशु। अपना कर्तव्य पूरा कीजिए और चिंता त्याग दीजिए। इफिसियों छह में आत्मिक युद्ध के बारे में यह लिखा है, संकट के वक्त जो जरूरी हो कर लो, फिर अपने स्थान पर स्थिर रहो। ऐसा नहीं कि आपको कुछ नहीं करना। देव इस तरह से कहते हैं, जो मुझे प्यारा है, अपना कर्तव्य पूरा करो और चिंता त्याग दो। कठिनाइयों के वक्त हमारा क्या कर्तव्य होता है? प्रार्थना करना, बोलना वो करना जो परमेश्वर कहें। हमारा हिस्सा होता है प्रार्थना करना, अच्छा इकरार करते रहना, सकारात्मक रहना और कठिनाइयों के वक्त शिकायतें न करना। काश मेरे पास शिकायतों के बारे में बोलने के लिए एक और घंटा होता। अपने पर तरस खाना बंद कीजिए। उन लोगों से ईर्ष्या मत कीजिए जिन्हें आपकी जैसी समस्याएं नहीं है। इतना अच्छा होता, कितना अच्छा होता कोई समस्या ना होती। जब तक मुझे अधिक ज्ञान नहीं था और जिस तरह से मेरा लालन पालन हुआ था, मैं बहुत क्रोधित होती जब मैं ऐसे लोगों से मिलती जिनका पालन अच्छे से हुआ होता था। मैं सोचती कितना अच्छा होता है अच्छे माँ बाप होना, कितना अच्छा है। <laughs> आपको ये रुख त्यागना है। परमेश्वर के पास हम में से हर एक के लिए व्यक्तिगत योजना है और वो आपके साथ उस तरीके काम नहीं करेंगे जैसे उनके साथ करते हैं, पर केवल इसीलिए कि वो आपके लिए नहीं कर रहे उस तरह से जैसे उनके लिए किया था। इसका ये मतलब नहीं कि वो आपके लिए जो करेंगे वो घटिया होगा। अपने जीवन में कठिनाइयों के समय यदि संभव हो तो अपने वादे पूरे कीजिए। अब वो कीजिए जो आपसे कहा था आप करेंगे, विशेष तौर पर जब वो करना कठिन हो। यह अत्यधिक महत्वपूर्ण है कि जीवन में जिस दौरान आपको कठिनाइयां हों, उनके बीच में सबसे महत्वपूर्ण कामों में से एक ये करना है कि आपको औरों की मदद करते रहना है, दूसरों के लिए आशीष बनते रहना है, अन्य लोगों के लिए समय अन्य लोगों के लिए समय, सेवा, प्रेम और प्रेरणा का बीज बोते रहना है ताकि आपको अपने जीवन में फसल मिलती रहे। आपको कुछ तो करना है, तब वो चिंता नहीं, कारण जानना नहीं है, वो है परमेश्वर पर विश्वास करना, अन्य लोगों की मदद करना। और भजन सैंतीस में दुष्ट और बुरे समय के बारे में बात करते हुए ये कहा गया है, यहोवा पर भरोसा कर और भला कर। सीधी सी बात है जिसे हम उलझा देते हैं, मुझे क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए? करो, परमेश्वर पर विश्वास करो और भला करो। परमेश्वर पर विश्वास करो और भला करो। मैं नहीं जानती कि आपको दूसरी तरफ पहुंचने में कितना समय लगेगा, पर मैं इतना जानती हूं कि हम दूसरी तरफ जा रहे हैं। आमीन। हम दूसरी तरफ जा रहे हैं। आप किसी ऐसे को देख रहे हैं जो दूसरी तरफ जा रही है। क्या मुझे कोई साक्षी मिलेगा? क्या कोई दूसरी तरफ जा रहा है? आमीन। जैसे कि आज हमने बातें की कि जब हम विश्वास का कदम उठाते हैं, हमारी हमेशा एक शुरुआत होती है और आशापूर्वक समाप्ति भी होती है, पर असल में जो उनके बीच में होता है वही सबसे अधिक प्रभावशाली होता है। मैंने इसलिए कहा कि आशापूर्वक समाप्ति भी होती है, क्योंकि यदि हम सही फैसले नहीं करेंगे अपने विश्वास के बीच में, या जब हम प्रतीक्षा कर रहे होंगे परमेश्वर के वादों को पूरा होते देखने की, तब बहुत से लोग पीछे मुड़ जाते हैं और कभी पूरा होते नहीं देखते अपने सपनों और अपने दर्शन को। इसीलिए आप जो भी कर रहे हैं उसके बीच में आपको प्रोत्साहित करना चाहती हूँ। आप परमेश्वर पर विश्वास कर रहे हैं तो उसकी चिंता उनके हवाले कर दो और विश्वास करो। यदि आप हर दिन वो करते रहेंगे जो आप जानते हैं आपको करते रहना चाहिए, आप समाप्ति तक पहुंचेंगे। मुझे ये कहना अच्छा लगता है कि हमें उससे अच्छा निष्क्रिय नहीं मिलता जो हम एक बार करते हैं, बल्कि उससे जो हम बार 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 करते हैं। आज शायद कोई दर्शक ये अनुभव कर रहा है कि वो सही करने की कोशिश कर रहा है, पर बाइबल में लिखा है कि हम भला करने में हियाव न छोड़ें, क्योंकि यदि हम ढीले न हो तो ठीक समय पर कटनी काटेंगे।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें J M M India dot O R G पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।